अगर आप टीचिंग में इंटरेस्टेड हो और अपनी CMA की डिग्री कंप्लीट करने के बाद टीचिंग लाइन में एंटर करना चाहते हो तो ये गाइस वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, क्योंकि मैं आपको बेस्ट टीचिंग लाइन के बारे में बताने वाला हूँ इस वीडियो में। और मैं आपको पहले बता दे रहा हूँ क्राइटेरिया क्या है इस वीडियो का, तो अगर आपको ऐसा लगता है कि नहीं ये मेरा क्राइटेरिया नहीं है तो आप वीडियो में वापस जा सकते हो। और अगर आपको लग रहा है कि हाँ मेरे को तो यही चाहिए था, भैया आपने सही वीडियो लेके आई है, तो आप वीडियो में लास्ट तक बने रह, बने रह सकते हो। और चैनल में नए हो सब्सक्राइब जरूर कर देना, तुम लोगों को पता ही होगा मैं बोलने वाला, और लाइक कर देना वीडियो को पसंद आई कमेंट सेक्शन में अपनी भावनाएं व्यक्त करना जरूर, बिल्कुल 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 ही मत भूलना, ठीक है। तो सबसे पहले मैं क्राइटेरिया बता दूं इस वीडियो का। This is the video of the third number hashtag three value addition for CMA student. जैसा कि मैं बोला था value addition video time to time लाते रहूंगा, तो एक और वीडियो लेके आया हूं। और ऐसा नहीं कुछ भी वेग बात कर रहा हूं इस वीडियो में, पूरा प्रूफ के साथ बताऊंगा कि मैंने थर्ड VALUE ADDITION में इसको क्यों रखा है प्रायोरिटी में। अब ये चीज एकदम लेटेस्ट आई है और हम लोगों के लिए बहुत फ्रूटफुल होने वाली है। जैसा कि तुम लोगों को पता है, मैं थोड़े टाइम पहले एक सर्कुलर तुम लोग के सामने लेके आया था जिसमें यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन ने अलाउ कर दिया है सीए, सीएस, CMA तीनों भी डिग्री को इक्विवेलेंट टू पोस्ट ग्रेजुएशन माना जाएगा अगर आपको UGC NET का एग्जाम देना है तो। तो तुम लोग बहुत सारे लोग सोचने में पड़ गए थे UGC NET का एग्जाम है क्या, तो बस वही बताने वाला हूं कि अगर फर्स्ट प्रायोरिटी अगर आप टीचिंग लाइन में जाना चाहते हो, second if you want a secure job, third if you want a government job, although ये जो गवर्नमेंट जॉब होगी सेंट्रल गवर्नमेंट होनी चाहिए, फोर्थ हमारे सिलेबस से रिलेटेड हो तो सिक्स सॉरी फिफ्थ हमारे सिलेबस से रिलेटेड हो तो सिक्स पॉइंट, अगर भाई हमारे सिलेबस से रिलेटेड है तो ऑफकोर्स ये इजी टू क्रैक होगा एग्जाम, मतलब एग्जाम में हमको ज्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी अगर ये हमारे सिलेबस से रिलेटेड है तो। तो ये सारी चीजें अगर क्राइटेरिया फुलफिल होती है तो आप इस वीडियो में बने रहो, क्योंकि मैं आपको बताने वाला हूं in this video about UGC NET examination. Yes guys, तो UGC NET का एग्जाम क्या होता है? UGC NET का एग्जाम जो है वो एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम है जिसमें दो लेवल में एग्जाम होता है, paper number one and paper number two. तो मैं आपको दोनों का सिलेबस दिखाने वाला हूं और मैं आपको बताने वाला हूं कि मैंने क्यों इसको थर्ड रैंक पे रखा फॉर आफ्टर डूइंग CMA. आप इस कोर्स में जा सकते हो if you want a teaching line. तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये देखो, university grant commission NET bureau syllabus for paper number one. तो पेपर नंबर वन का सिलेबस देखते चलो देखते हैं क्या हम लोग ये चीज कर सकते हैं। तो यूनिट नंबर वन है टीचिंग एप्टीट्यूड। टीचिंग एप्टीट्यूड क्या सब्जेक्ट होता है? इसमें आपको टीचर के अंदर क्या ट्रेट्स होने चाहिए, टीचर के अंदर की क्या क्वालिटीज होनी चाहिए, ये सब के बारे में बताता है। It's a theory subject. Okay, now coming to research aptitude, then comprehension, a passage of text, question be asked from the passage, unseen passage पढ़ते थे ना, बस वही है। कम्युनिकेशन के बारे में, वर्बल नॉन वर्बल, ठीक है, communication, classroom, barriers to effective communication, mass media, ये तुम लोग बीकॉम में पढ़े होगे जहां तक मेरे को पता है। मैथमेटिक रीजनिंग और एप्टीट्यूड, भाई foundation, number series, letter series, code relationship, blood relationship जो होता है ना, एप्टीट्यूड में fraction, time and distance, ratio, proportion, percentage, profit and loss, interest and discounting मतलब एसआईसीआई, और एवरेजेस, एवरेज मतलब मीन मीडियन मोड, ये सब। लॉजिकल रीजनिंग एलआर, ठीक है, एलआर में देखो वेन डायग्राम, एनालॉग्स दिखेगा, इंडियन लॉजिक दिखेगा, मींस ऑफ नॉलेज, ठीक है, ये सब पुराने टाइप के मैथ्स होते थे, ये सब दिखेगा। मतलब मोटा मोटा तुम foundation में मैथ्स पढ़े हो तो तुमको ये सब चीजें टफ नहीं लगेगी। लॉजिकल रीजनिंग बहुत ईजी होता है, ठीक है। Data interpretation, quantitative and qualitative data, graphical graphical representation, bar diagram, histogram, foundation में है data interpretation, data and governance, ठीक है। इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, इसमें ये थ्योरी सब्जेक्ट है, you are going to learn about IT, that's it.
और ये है पीपल डेवलपमेंट और एनवायरनमेंट थ्योरी सब्जेक्ट। इसमें तुम नेचुरल रिसोर्स के बारे में बात करोगे, सोलर, विंड, सॉइल, बायोमास, तुम देख सकते हो सिलेबस यार, तुम खुद गो थ्रू कर सकते हो। जो भी सिलेबस है तुम कहीं ना कहीं बीकॉम या उससे पहले के लेवल में पढ़े हुए हो, ये सारी चीजें तुम बीकॉम या उससे पहले के लेवल में पढ़ चुके हो ऑलरेडी, ठीक है। Higher education system theory subject. तो this is all about paper number one. Paper number one का ये सिलेबस है तुम्हारा। अब ये सिलेबस को तुम अगर पूरा गो थ्रू करोगे, पूरा ये देखो पूरा गो थ्रू करोगे तो you came to know, तो ये सब्जेक्ट कुछ ऐसे हैं जो आप कहीं ना कहीं पढ़े हुए हो पहले और या फिर टफ नहीं है। ये सब्जेक्ट लिटरली टफ नहीं, मैं अपना जेन्युइन ओपिनियन बता रहा हूँ, मेरे पॉइंट ऑफ व्यू के अकॉर्डिंग अगर आप एक CMA क्वालिफाइड हो, सीए क्वालिफाइड हो, सीएस क्वालिफाइड हो, आपके लिए ये सब्जेक्ट सब्जेक्ट टफ नहीं होने वाले हैं। आप इसे घोट के पी जाओगे बड़ी आसानी से। मैं सही बोल रहा हूँ। तुम लोग बोलते हो भैया UGC NET का एग्जाम बहुत टफ है, ओवर एग्जाम है, कॉम्पिटेटिव एग्जाम है, मेरे को नहीं पता ये सब। I don't know about this. I know about this कि एक प्रोफेशनल स्टूडेंट जिसने क्वालिफाई कर लिया अपना एग्जाम, उसके लिए कुछ चीजें लाइफ में, भाई तुमने ऑलरेडी स्ट्रगल का फेस देख लिया, अगर तुम एग्जाम क्लियर कर लियो तो, अगर तुम्हारा फाइनल क्लियर है, तुम ऑलरेडी स्ट्रगल फेस देख चुके हो, तो मुझे लगता है ये सब्जेक्ट तुम्हारे लिए टफ होने वाले हैं। तो ये तो पेपर नंबर वन की बात हो गई, जिसमें तुमको कुछ अलग सब्जेक्ट देखने को मिलेंगे, जिसमें तुम लोग को थोड़ा टाइम इन्वेस्ट करना पड़ेगा, ऑल्दो टफ नहीं है, थ्योरी सब्जेक्ट से आपको मेमोराइज करना पड़ेगा। दूसरा, अब हंड्रेड परसेंट अगर आप प्रोफेशनल स्टूडेंट हो, है ना, तो आप कॉमर्स और एडिशनल चुनोगे, that is paper number two. Paper number two में आप बहुत सारे सब्जेक्ट चूज कर सकते हो, जैसे यूपीएससी में सब्जेक्ट सिलेक्ट करने का ऑप्शन होता है, वैसे यहाँ पर भी सब्जेक्ट सिलेक्ट करने का ऑप्शन होता है। और मुझे पता है तुम कॉमर्स सब्जेक्ट चूज करोगे, तो कॉमर्स का मैं बस आपको एक बार सिलेबस दिखाना चाहूंगा। बिजनेस इन्वायरमेंट और इंटरनेशनल बिजनेस बीकॉम, अकाउंटिंग और एडिटिंग ग्रुप टू इंटर, ठीक है, business economics foundation, business finance FM, statistics और research module foundation, business management human resource management BCom, banking and financial institution BCom, marketing BCom, legal aspects of business, ठीक है, लॉ, लॉ के बारे में, income tax corporate tax planning inter. ये तुम्हारा सिलेबस है कॉमर्स का, this is syllabus. कहीं ना कहीं सब कुछ पढ़े हुए हो, इधर इन बीकॉम और इन इंटर और फाइनल लेवल और foundation लेवल, कहीं ना कहीं सब चीज पढ़े हुए हो। अब तुम अगर इसका सिलेबस भी देखोगे ना, ये देखो इसका सिलेबस देखो, Concepts and elements of business environment, economic environment, economic system, economic policies, monetary और fiscal, political environment, role of government in business, legal environment, consumer protection act, FEMA, socio culture factors, their influence on business, corporate social responsibility, CSR। ये सब चीजें इसका सिलेबस है, ये इसका सिलेबस भाई। अकाउंटिंग और ऑडिटिंग में देख लो syllabus, accounting, basic accounting principle concepts, partnership के accounts, admission, retirement, dissolution, insolvency, corporate accounting, issue share, issue of share, forfeiture of share, issue of share, liquidation of companies, ठीक है, सब पढ़े हुए। होल्डिंग कंपनी की अकाउंटिंग, मर्जर एक्विजिशन जैसे कि तुम बोलते हो इसको, ये देखो, cost and management accounting, marginal costing, break even analysis, standard costing, budgetary control, process costing, activity के बेस कॉस्टिंग। मोटा मोटा बोलना क्या चाहता हूँ, वीडियो को बड़ा नहीं बनाना चाहता, मोटा मोटा ये बोलना चाहता हूँ, if you want you can check out this syllabus on the internet as well, ठीक है। अब लिंक नहीं डाल रहा हूँ, इतना काम खुद कर सकते हो ना, सिलेबस निकाल लोगे, लिखोगे UGC NET लेटेस्ट सिलेबस 2021, उधर जाके सिलेबस गो थ्रू कर सकते हो। If you want you can plan for UGC NET after your CMA, That's it, that's what I wanted to tell. That hashtag third value addition video में आपको ये बताना चाहता हूँ, if you want a teaching line which is of central based government job, then you can go for UGC NET examination after qualifying CMA exams. That is going to be very helpful for the students. ठीक है, लाइक गर्ल्स को मैं देखा हूँ जनरली टीचिंग लाइन उनको अच्छी लगती है, मतलब उनको इंटरेस्ट आता है। आजकल तो बॉयज को भी आ रहा है पर गर्ल्स को भी ज्यादा आता है, तो आप प्लान कर सकते हो, ठीक है, जिस चीज के लिए। तो वही चीज मैं बोल रहा था, एक एक करके VALUE ADDITION की और वीडियोस आएगी। अगर वीडियो ये वाली पसंद आई है तो लाइक कर दो, इस चीज के लिए आप जरूर आ, वो कर सकते हो। और अगर आपको कोई भी डाउट है इस कोर्स से related, you can comment below, तो I am going to clear clarify. और ये बोलना चाहता था आपको कि ये जो सीरीज है वो आगे और कंटिन्यू रहेगी, तो आप उसकी टेंशन बिल्कुल मत लेना। तो अगर चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना चैनल को, और मिलते हैं तुम लोग से अगले वीडियो में। तब तक के लिए God bless you, take care and bye bye.